नमस्कार दोस्तों, 10 Minutekitchen में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडी लेकर आए हैं जिससे न सिर्फ हड्डियों का दर्द सही होता है बल्कि इसका सेवन करने से हड्डियां मजबूत भी होती हैं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं होम रेमेडी बनाना। दोस्तों, कुछ जड़ी बूटियां ऐसी हैं जो फ़ायदा तो बहुत करती हैं लेकिन उसके बारे में ज़्यादा लोग जानते नहीं हैं। ये गांगड़ी जड़ी बूटी का प्रयोग राजस्थान में बहुत किया जाता है। कई जगह गांगड़ी को मोटा गोखरू भी बोला जाता है। दोस्तों, अगर आप हड्डियों के दर्द से परेशान हैं, घुटने का दर्द, कमर का दर्द, हाथ पैरों की हड्डियों में दर्द, उंगलियों की हड्डियों में दर्द, अंगूठे की हड्डियों में दर्द, उस सब दर्द से छुटकारा दिलाने वाला एक बहुत ही अच्छा घरेलू उपचार है गांगड़ी का पाउडर। ये देखिए, ये इस तरह का होता है। दोस्तों, ये गांगड़ी नाम की जड़ी बूटी होती है, उसका पाउडर है। किसी भी पंसारी की दुकान पर आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अगर आप बाजार से पाउडर नहीं लाना चाहते हैं तो ये जड़ी बूटी भी मिल जाती है पंसारी की दुकान पर। उसको आप घर लाके मिक्सी में पीस लीजिए और कपड़े से छान लीजिए, बिल्कुल बारीक पाउडर निकाल लीजिए और उस पाउडर को दूध के साथ सेवन करिए। आप घर पे पाउडर बनाएंगे तो उसमें प्योरिटी ज़्यादा रहेगी। हड्डियों के दर्द में ये जड़ी बूटी इतनी फ़ायदा करती है कि आप 2-3 बार लेंगे और आपका दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। न सिर्फ दर्द ख़त्म होगा बल्कि हड्डियां मजबूत भी हो जाएंगी। दोस्तों, मैंने इसका प्रयोग खुद अपने ऊपर करके देखा है, आश्चर्यजनक फ़ायदे होते हैं इसके। एक बार आप सेवन करके तो देखिए। मैंने ये जिसको जिसको भी बताया उसे बहुत फ़ायदा हुआ। ये किसी भी प्रकार की हड्डी के दर्द को जड़ से निकाल के बाहर कर देगा और भविष्य में कभी भी आपको हड्डियों का दर्द नहीं होगा अगर आपने 3 दिन भी इसका सेवन कर लिया। तो आइए अब देखते हैं कि इसका सेवन करना कैसे है। सबसे पहले हम गैस जलाएंगे और गैस के ऊपर एक फ्राइंग पैन रखेंगे। इसमें हम 250 एम एल दूध डालेंगे।
दूध को खौला लेंगे। दूध गर्म होने के बाद हम इसमें आधा चम्मच गांगड़ी का पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि ये बाज़ार का पाउडर है, इसमें थोड़ा सा वेस्टेज भी होता है। अगर घर का पाउडर आप काम में ले रहे हैं तो आपको वन फोर्थ चम्मच पाउडर डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। दोस्तों, ये वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपको इसके थोड़े और टिप्स बताऊंगी जो आपके लिए और भी सुविधाजनक होंगे। इसे हमें ना तो ज़्यादा औटाना है और ना ही पकाना है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और चीनी की जगह अगर आप गुड़ काम में लेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। डायबिटीज़ वाले गुड़ और चीनी का प्रयोग ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये बिना गुड़ और चीनी के भी उतना ही फ़ायदा करेगा। अब ये गांगड़ी के पाउडर वाला दूध पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे एक ग्लास में छान लेते हैं। ये मैं गारंटी से कह सकती हूँ कि गांगड़ी के पाउडर वाला दूध पीने से हड्डियों का दर्द बिल्कुल सही हो जाता है। अब हम फ्राइंग पैन को गैस से उठा लेंगे और इसको थोड़ा सा इस तरह से हिलाएंगे जिससे पाउडर का पूरा सत इसके अंदर आ जाएगा। अब हम इस ग्लास में इसको छान लेंगे। ये देखिए, मोटे-मोटे रेशे फ्राइंग पैन में नीचे बैठ गए हैं और थोड़े रेशे चलनी में आ गए हैं। ये देखिए आप, ये चलनी में जो वेस्टेज आया है ये किसी काम का नहीं है, इसे हम फेंक देंगे। दोस्तों, अगर पाउडर आपने घर पे बनाया है तो उसमें रेशे तो होंगे नहीं, तो आप गरम दूध में पाउडर मिला के पी सकते हैं। मतलब गिलास में दूध ले लीजिए और दूध में चौथाई चम्मच पाउडर मिला लीजिए, गुड़ मिलाना है तो गुड़ मिला लीजिए और चीनी मिलानी है तो चीनी मिला लीजिए और उसे पी लीजिए। दोस्तों, जब भी आपके हड्डियों में दर्द हो तो ये गांगड़ी के पाउडर वाला दूध ज़रूर पीना। मैंने खुद भी अपने ऊपर अप्लाई किया है, मेरा दर्द बिल्कुल सही हो गया है। हड्डियों के दर्द के लिए ये रामबाण औषधि है।
आइए अब ये भी जान लेते हैं कि इस दूध को कब पीना है, किस समय पीना है। तो रात को खाना खाने के एक घंटे बाद आप इस दूध को पी लें और पीकर सो जाएं। दूध पीने के बाद दूसरी कोई चीज़ ना खाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
ये जड़ी बूटियां नुकसान तो करती नहीं हैं, फ़ायदा ही करती हैं। हमारी हड्डियों का लुब्रिकेट ख़त्म हो जाता है, जिनकी खट खट हड्डियां बोलती हैं, उनके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है।
दोस्तों, अगर आपने हड्डियों के दर्द का बहुत इलाज करा लिया, बहुत दवाइयाँ खा ली, लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ, तो आप एक बार इस गांगड़ी के पाउडर का प्रयोग करके अवश्य देखें। इससे ना सिर्फ हड्डियों का दर्द सही होता है, बल्कि हड्डियां मजबूत भी होती हैं, यहाँ तक कि टूटी हुई हड्डी जुड़ भी जाती है। ये दूध पीने से अगर आपको फ़ायदा मिले तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए और आपको इससे रिलेटेड कोई प्रश्न पूछना है तो कमेंट में लिख के अवश्य पूछिए, मैं आपके हर प्रश्न का जवाब दूंगी। दोस्तों, मेरी कोशिश ये रहती है कि जिस चीज़ से हमें फ़ायदा मिला है उस होम रेमेडी को मैं आपके साथ भी शेयर करूं। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। शीघ्र ही मिलेंगे एक और नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखना। Bye bye.